कोरोना संक्रमित मरीजों में बनी अंटी बॉडी की पहचान के लिए कल से पुरे प्रदेश में सिरो सवे का दूसरा राउंड शुरू हुआ इसी कड़ी में सिरसा जिले में सिरो सवे के लिए कुल 12 टीमों का गठन किया गया है जिन में से आठ टीमें ग्रामीन क्षेत्र से वचार टीमें शेहरी क्षेत्र से सेंपल लेंगी सवे के दो दिनों के दौरान कुल 720 लोगों के सेंपल लिए जाएंगे जिन में से पहले दिन सोमवार को 446 सेंपल लिए जा चुके है और बाकी के सेंपल आज लिए जा रहे है सिरो सवे की रिपोर्ट के आधार पर कोरोना से लने की आगामी रणनीती तैयार की जाएगी हम आपको बता दे की पहले राउंड के सवे में सिरसा जिले में तीन प्रतिशत जनसंख्या में अंटिवाई पाई गई थी जिसमें हमने ग्रामीन और सहरी सेत्रों में बारा टीम में लगाई हुई हैं जो कि चार टीम में सहरी सेत्र में और आर टीम में हमारी ग्रामीन सेत्र में और कुल मिलाके हमने 720 सेंपल दो दिन में लेने थे तो कल हमारे 440 सेंपल हो चुके हैं और आज भी हमारा ये सेंपलिंग जारी है आगे इनके दो दिन के जो रजल्ट हैं वो जो भी आएंगी तो ये PGMA संडिगर उनके सुप्रिजन हो रहा है मार्क दरसन में तो वहां सारे ड होना से संक्रीवित होचके हैं और जिनको पता नहीं लगा नहीं यह तो सरफ एक सीरो सर्वेज पोपुलिशन बेस सर्वेज जिस यह पता लगए कितने परसेंट आबादी है जो इन्फेक्रीड होचकी है आका महाधिक सधिक सेंपलिंग बढ़ाएंगी इसके लिए मने पि तो मेरी अपील है वी दोगज की दूरी एक पब्लिक प्लेश पे मास जूर पहने और दूसरा साबून से बार बार हाथ होते हैं ताकि इसके संक्रम से बचा जासके और इसके मिलो ज्यादा फैलाओ को रोका जासके ठीक होने कि दर हमारी करी महीना पहले चोहतर परसेंट थ होती है कि लड़ने की समता कितनी है अपने श्रीर में कोरोना के खिलाफ तो हमें इसके सर्वी किया जा रहे कि कितना फैल चुका है कितना आगे कम्यूनिटी स्प्रेड है हमें किता और टैस्टिंग की जूरत है आगे कैसे और क्या करना चाहिए उसके लिए आगे बैतर कितना चाहिए यह सिक अंडर में अलग अलग टी मेस हैं जी